Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter Everyday. Dear friends, B.Ed first semester में हम लोग गांधी जी को पढ़ चुके हैं, स्वामी विवेकानंद को हमने कल पढ़ा था और आज हम पढ़ेंगे रवीन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में। इनका जीवन परिचय जानेंगे। जीवन परिचय जानने के बाद फिर आगे बढ़ेंगे और रवीन्द्रनाथ टैगोर जी का जीवन दर्शन क्या था, फिलॉसफी ऑफ लाइफ क्या थी, उसके बारे में जानेंगे और इसी के साथ शिक्षा दर्शन भी पढ़ेंगे। और फिर आएगा टैगोर के शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत क्या रहे थे, उनको जानेंगे। क्लास छोटी है, ज़्यादा बड़ी नहीं है। टैगोर जी के अकॉर्डिंग शिक्षा का अर्थ क्या है, वो शिक्षा को किस एंगल से किस रूप में देखते थे, इसको जानेंगे, क्योंकि हर आदमी का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। स्वामी विवेकानंद जी ने कुछ और कहा था, महात्मा गांधी जी कुछ और कहते हैं, टैगोर जी कुछ और कहते हैं, ठीक है, इस प्रकार से। और फिर टैगोर जी के अकॉर्डिंग अनुशासन क्या है, वह अनुशासन को किस नजरिए से देखते थे, क्या डिसिप्लिन, डिसिप्लिन के अकॉर्डिंग उनके क्या विचार हैं, शिक्षक की भूमिका क्या है टैगोर जी के शब्दों में, ये सब हम लोग जानेंगे। और बस इतनी क्लास है आज, ठीक है। बहुत ही आसान भाषा में, आसान लैंग्वेज में हम लोग सीखते चलेंगे। और एक बार अगर आप पूरे क्लास लास्ट तक बने रहे क्लास में तो डेफिनेटली आप बहुत बेहतरीन सीख पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं आज की बेहतरीन क्लास। तो हम लोग सीखेंगे, जानेंगे रवीन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, हमारा एक और यूट्यूब चैनल है SP sir व्लॉग्स के नाम से, ठीक है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। आप हमें इस चैनल पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। ये टेलीग्राम चैनल है जहां से आपको पीडीएफ मिल जाती है, तो पीडीएफ के लिए आप हमें यहां फॉलो कर लें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं टैगोर जी के बारे में। कोई जल्दी नहीं है, आराम से पढ़िएगा। रवीन्द्रनाथ टैगोर विश्व प्रसिद्ध गीतांजलि काव्य के प्रणेता और विश्व भारती के संस्थापक महर्षि रवीन्द्रनाथ टैगोर का जन्म कब हुआ था? 6 मई सन 1861 को कलकत्ता में हुआ था, ठीक है। रवीन्द्रनाथ टैगोर जी का जन्म कब हुआ था? 6 मई 1861 को कलकत्ता में हुआ था, ओके। उनके पिता का नाम क्या था? पिता का नाम देवेंद्रनाथ था। क्या था? देवेंद्रनाथ। और माता का नाम शारदा देवी था। ऐसे पॉइंट्स लिख लिया करो, क्योंकि जीवनी, जीवन परिचय याद करने के लिए सब कुछ नहीं याद किया जाता है। कुछ मेन मेन पॉइंट्स जैसे, जैसे गीतांजलि की वाइल हमने लिख दिया, विश्व प्रसिद्ध गीतांजलि काव्य के प्रणेता, है ना, इस प्रकार से जन्म लिख दिया, पिता का नाम, माता का नाम, कुछ कुछ मेन पॉइंट्स याद कर लेते हैं और बाकी फिर लिख देते हैं उसी अकॉर्डिंग। टैगोर परिवार अपनी समृद्धि, कला, विद्या एवं संगीत के लिए संपूर्ण बंगाल में प्रसिद्ध था, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। टैगोर को अपने पिता से देशभक्ति, विद्वता, धर्मप्रियता, साधना आदि गुण रिस्पॉन्सिबिलिटी, उत्तराधिकार के रूप में प्राप्त हुए। वह अपने सभी भाई बहनों में सबसे छोटे थे। रवीन्द्रनाथ टैगोर अपने सभी भाई बहनों में सबसे छोटे थे, परंतु उन्होंने अपने यश से न केवल टैगोर परिवार बल्कि संपूर्ण देश को गौरव प्रदान किया। प्यारे दोस्तों, आप बीएड कर रहे हैं, भावी टीचर हैं, तो महात्मा गांधी हो गए, स्वामी विवेकानंद हो गए, रवीन्द्रनाथ टैगोर, सिर्फ एग्जाम के लिए ना पढ़ें, आप इनको इस तरीके से पढ़ें कि आपको कल ये बच्चों को पढ़ाना भी है, बच्चों को कहानी के रूप में सुनाना है, बताना है, ठीक है। तो हमें इन सबका जीवन परिचय, इनके बारे में जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके हमें जानकारी होनी चाहिए एक टीचर के तौर पर। आगे बढ़ते हैं। देखिए, टैगोर की शिक्षा, टैगोर की प्रारंभिक शिक्षा ओरिएंटल सेमिनरी स्कूल में हुई थी। स्कूल का नाम क्या था? ओरिएंटल सेमिनरी, ठीक है। बाद में उन्होंने नॉर्मल स्कूल में शिक्षा प्राप्त की। सन 1833 में मृणालिनी देवी के साथ उनका पाणिग्रहण संस्कार संपन्न हुआ, ठीक है, 1833 में। नाम क्या था? मृणालिनी, ठीक है। चलिए, किंतु थोड़े ही समय के बाद मृणालिनी देवी ने इस संसार से विदा ले ली और टैगोर जी को छोड़ करके चली गई। इस कठोर आघात से गुरुदेव का हृदय चित्कार उठा, किंतु उनका कवित्व जाग उठा। अंदर की जो आग थी उनके, उनके अंदर वो जाग उठी। संसार ने उनकी योग्यता और कवित्व का समुचित आदर किया और गीतांजलि के अंग्रेजी अनुवाद पर नवंबर 1913 ईस्वी में उन्हें नोबेल पुरस्कार भी प्राप्त हुआ और विश्व में प्रसिद्ध हो गए। साहित्य, कला, विज्ञान आदि पर दिया जाने वाला यह विश्व का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है। कलकत्ता विश्वविद्यालय ने सन 1913 में उन्हें डी लिट की ऑनरेरी यानी कि डी लिट की उपाधि प्रदान कर उनके प्रति अपने आदर और सम्मान का परिचय दिया और भारत सरकार ने सन 1915 में उन्हें सर की उपाधि से विभूषित किया। भारत सरकार ने उन्हें सर कह करके जो है विभूषित किया 1915 में। देखिए, भारत का यह अनमोल रत्न सन 1941 के अगस्त में इस संसार से विदा हो गया। इस अवसर पर कलकत्ता विश्वविद्यालय ने इन शब्दों में उनके प्रति अपनी श्रद्धांजलि, श्रद्धांजलि अर्पित की। किन शब्दों में? भारत ने उनके द्वारा मानवता को अपना संदेश दिया। साहित्य, दर्शन, शिक्षा, कला आदि क्षेत्रों में अपनी अनोखी और महान सफलताओं द्वारा वे स्वयं यशस्वी बने और उन्होंने संसार की दृष्टि में भारत की प्रतिष्ठा को ऊंचा उठाया। यह कह करके कलकत्ता विश्वविद्यालय ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। आगे बढ़ते हैं तो ये था टैगोर जी का जीवन परिचय। अब उनका जीवन दर्शन देख लेते हैं।
रवीन्द्रनाथ टैगोर के जीवन दर्शन पर उनके धार्मिक दर्शन युक्त तथा सुसंस्कृत परिवार का गहरा प्रभाव पड़ा। उनके जीवन दर्शन को हम इस प्रकार वर्णित कर सकते हैं। वे ईश्वर को सर्वोच्च मानव के रूप में मानते थे। ईश्वर को सर्वोच्च मानव के रूप में मानते थे। वे अद्वैतवादी थे। वे ईश्वर की सत्ता में विश्वास करते थे। कभी उसे साकार तो कभी निराकार के रूप में मानते थे। वे सृष्टि को ईश्वर की अभिव्यक्ति के रूप में स्वीकार करते थे। टैगोर जी आदर्शवादी दर्शन तथा सत्यम शिवम सुंदरम जैसे आध्यात्मिक मूल्यों को भी मानते थे। वे महान क्रांतिकारी थे तथा मानव मानव के बीच पाए जाने वाले विभेद जो होते हैं, जो लड़ाइयाँ होती हैं, जलन ईर्ष्या होती है, उन सब की वो निंदा करते थे। टैगोर जी मानव को सम्मान एवं स्वतंत्रता दिलाकर उसकी आत्मा को ऊंचा उठाना चाहते थे। उन्होंने निर्धनता और अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत को हटाने पर भी अधिक बल दिया था कि यह सब नहीं होना चाहिए, लोग किसी को गरीब नहीं समझना चाहिए, छुआछूत नहीं होनी चाहिए। वे दार्शनिक एवं समाज सुधारक होने के साथ साथ प्रखर राष्ट्रवादी भी थे। उन्होंने मनुष्य मनुष्य के बीच और मनुष्य तथा प्रकृति के बीच एकता पर बल भी दिया था। यह था टैगोर जी की फिलॉसफी ऑफ लाइफ। आगे बढ़ते हैं। अब टैगोर जी का एजुकेशनल फिलॉसफी क्या थी, शिक्षा दर्शन क्या था, इस पर एक नजर डाल लेते हैं। टैगोर महान मानवीय गुणों से परिपूर्ण थे। उन्होंने विज्ञान और मानव शास्त्रों का वृहत ज्ञान था, उन्हें बहुत ज्यादा ज्ञान था। टैगोर का विश्वास था कि प्रकृति मानव तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में परस्पर मेल एवं प्रेम है। वे ऐसा मानते थे कि जो नेचर है, यह नेचर और मानव के बीच में क्या है, बहुत ही गहरा संबंध है। अतः सच्ची शिक्षा के द्वारा वर्तमान की सभी वस्तुओं में प्रेम और मेल की भावना विकसित भी होनी चाहिए। टैगोर के समय को क्रमबद्ध और निष्क्रिय शिक्षा की समाज, निष्क्रिय शिक्षा का समाज की आवश्यकताओं से मेल नहीं था। अतः उन्होंने अपने समय की शिक्षा का घोर विरोध किया। उनके समय की जो शिक्षा थी उन्होंने उसका घोर विरोध किया। वे शिक्षा में क्रांतिकारी परिवर्तन चाहते थे। क्या चाहते थे? शिक्षा में वे परिवर्तन चाहते थे, इसलिए वे शिक्षा का विरोध करते थे। उन्होंने शांति निकेतन नामक शैक्षणिक संस्था की स्थापना कर अपने स्वप्नों को एक मूर्त रूप भी दे दिया। जो वो चाहते थे वो हो भी गया। देखिए, उनका मानना था, विश्वास था कि शिक्षा प्राप्त करते समय बालक को स्वतंत्र वातावरण मिलना चाहिए, स्वतंत्र वातावरण मिलना चाहिए और यह आवश्यक भी है। वे चाहते थे कि बालक प्रकृति और समाज दोनों से सीखे, प्रकृति से भी सीखे, समाज से भी सीखे। वे विश्व बंधुत्व में विश्वास करते थे और चाहते थे कि बालक में इसी दृष्टिकोण का विकास भी हो। वे मूल रूप से चाहते थे कि बालकों को वास्तविक जीवन की शिक्षा प्राप्त हो, what the reality of the life. उनका दृष्टिकोण संकीर्णता से ऊपर उठ करके राष्ट्रीय तथा साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय भी बन पाए। टैगोर जी कहते थे कि शिक्षा जीवन के फलस्वरूप होनी चाहिए। यदि शिक्षा वास्तविक जीवन से अलग हो जाएगी तो समाज को इससे कोई लाभ मिलने वाला नहीं है। अतः शिक्षा को प्रकृति तथा मनुष्य से निरंतर संबंधित होना चाहिए। जो शिक्षा हो वह प्रकृति और मनुष्य से संबंधित हो और उनकी व्यवस्था इन दोनों की संगत में ही होनी चाहिए। टैगोर जी ने लिखा, क्या लिखा? प्रकृति के पश्चात, टैगोर जी ने क्या लिखा? प्रकृति के पश्चात बालक को सामाजिक व्यवहार की धारा के संपर्क में लाना चाहिए। कहाँ लाना चाहिए? प्रकृति के पश्चात बालक को कहाँ लाना चाहिए? सामाजिक व्यवहार की धारा में, यानी कि समाज से जोड़ करके बालक को रखना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए, टैगोर के शिक्षा दर्शन के आधारभूत कुछ सिद्धांत थे, उनको जान लेते हैं। सुनील चंद सरकार के अनुसार उन्होंने शिक्षा के उन सभी सिद्धांतों की खोज स्वयं ही की जिनका प्रतिपादन उन्हें आगे चलकर अपने लिए करना था और उन्हें शांति निकेतन में व्यवहारिक रूप देना था। टैगोर के शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत क्या थे? देखिए, शिक्षा को सजीव एवं गतिशील होना चाहिए। टैगोर जी मानते थे कि शिक्षा कैसी हो? सजीव हो, गतिशील हो, लचीली हो। छात्रों में संगीत, अभिनय और चित्रकला की योग्यताओं का विकास होना चाहिए ताकि बच्चों, ताकि छात्रों के अंदर की जो कला है वह बाहर निकल करके आए। बालक की शिक्षा का माध्यम उसकी मातृभाषा होना चाहिए, जैसा कि गांधी जी भी कहते हैं, है ना। उससे बालक जल्दी सीखता है, बालक अपनी मातृभाषा में जल्दी सीखता है। शिक्षा का समुदाय के जीवन से घनिष्ठ संबंध होना चाहिए और उसे सजीव एवं गतिशील होने के लिए व्यापक भी होना चाहिए। जनसाधारण को शिक्षा देने के लिए देशी प्राथमिक विद्यालयों को फिर जीवित किया जाना चाहिए। शिक्षा बालकों की जन्मजात शक्तियों का विकास करके उनके व्यक्तित्व का सर्वांगीण और सामंजस्यपूर्ण विकास करे। सर्वांगीण का मतलब होता है नैतिक, सामाजिक, आध्यात्मिक, हर तरीके का।
भारतीय बालक को भारतीय शिक्षा मिलनी चाहिए, यह उसका शिक्षा तो वैसे भी बालक का जन्मसिद्ध अधिकार होता है। पाठ्यक्रम में भारतीय दर्शन और सामाजिक आदर्शों को स्थान मिलना चाहिए। बालकों पाठ्यक्रम में, किसमें? पाठ्यक्रम में जो सिलेबस हो उसमें भारतीय दर्शन और सामाजिक आदर्श क्या होते हैं, इनकी भी, इनका, इनको भी स्थान मिलना चाहिए। बालकों की शिक्षा नगर से दूर प्रकृति के प्रांगण में होना चाहिए। कहाँ? प्रकृति के प्रांगण में, है ना, कहीं दूर होना चाहिए घर से, नगर से। बालक को पाठ्यपुस्तकों द्वारा ज्ञान प्राप्त करने के लिए बाध्य न किया जाए, रट्टू तोता ना बनाया जाए। किताबें पढ़ने के लिए उन्हें कहा जाए, बच्चों को प्रकृति और समाज दोनों से सिखाया जाए, किताबी कीड़ा ना बनाया जाए उनको, बल्कि उसे प्रत्यक्ष स्रोतों से ज्ञान प्राप्त करने का अवसर प्रदान किया। जो, जो उनके सामने है, जो वो सामने देख पा रहे हैं, उससे बालक को शिक्षा प्रदान की जाए। टैगोर जी के अकॉर्डिंग शिक्षा क्या है, मीनिंग ऑफ एजुकेशन क्या है, देखिए। टैगोर ने शिक्षा शब्द का व्यापक अर्थ में प्रयोग किया है। उनके शब्दों में सर्वोच्च शिक्षा वही है जो संपूर्ण सृष्टि से हमारे जीवन का सामंजस्य स्थापित करती है। टैगोर ने शिक्षा में प्राचीन भारतीय आदर्श को स्थान दिया है। यह आदर्श है सा विद्या या विमुक्तये, education is that which liberates. इस आदर्श के अनुसार शिक्षा मनुष्य को आध्यात्मिक ज्ञान देकर उसे जीवन और मरण से मुक्ति प्रदान करती है। टैगोर ने शिक्षा के इस प्राचीन आदर्श को भी व्यापक रूप दिया है। उनका कहना है कि शिक्षा न केवल आवागमन से बल्कि आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक और मानसिक दासता से भी मनुष्य को मुक्ति प्रदान करती है। अतः मनुष्य को शिक्षा द्वारा क्या होना चाहिए? उस ज्ञान का संग्रहण करना चाहिए जो उसके पूर्वजों द्वारा संचित किया जा चुका है। यही सच्ची शिक्षा है। टैगोर ने स्वयं लिखा है कि सच्ची शिक्षा संग्रह किए गए लाभप्रद ज्ञान के प्रत्येक अंग के प्रयोग करने में, उस अंग के वास्तविक स्वरूप को जानने में और जीवन में, जीवन के लिए सच्चे आश्रय का निर्माण करने में है। यही सच्ची शिक्षा है। अब जानते हैं टैगोर जी के अकॉर्डिंग अनुशासन क्या है, डिसिप्लिन क्या है। टैगोर अनुशासन को टैगोर अनुशासन को बाह्य व्यवस्था के रूप में नहीं बल्कि आंतरिक भावना के रूप में स्वीकार करते थे। टैगोर क्या कहते थे? जो अनुशासन है वह बाह्य नहीं है, अपने अंदर अनुशासन होना चाहिए, आंतरिक भावना होनी चाहिए, हमारे अंदर अनुशासन होना चाहिए। वे दंड व्यवस्था के विरोधी थे। हम किसी को दंड नहीं दे सकते, बालक को मुर्गा मुर्गी नहीं बना सकते, है ना।
उनकी मान्यता था कि यदि शिक्षक ज्ञानी है, चरित्रवान है, विद्यार्थी तथा विद्यार्थियों के साथ उसका व्यवहार प्रेम और सहानुभूतिपूर्ण है, तो बालक स्वयं ही अनुशासन का पालन करेंगे। अगर शिक्षक ज्ञानी है तो बालक उसका सम्मान करेंगे, शिक्षक चरित्रवान है बालक उसका सम्मान करेंगे, विद्यार्थियों के साथ उसका व्यवहार कैसा, प्रेम और सहानुभूतिपूर्ण है, बालक स्वयं ही अनुशासन का पालन करेंगे, डंडा दिखाने की जरूरत है ही नहीं। शिक्षक क्लास में जाकर के पढ़ाता है नहीं, डंडे से उसका काम चलाता है, तो बच्चे तो अनुशासन कहाँ मानेंगे। वे स्वशासन की भावना के विकास हेतु खेलकूद, साहित्यिक, सांस्कृतिक कार्यक्रमों के आयोजक को आयोजन को अवश्य मानते थे। तो ये था अनुशासन। अब टैगोर जी के अकॉर्डिंग शिक्षक क्या है देख लीजिए। देखिए, टैगोर ने शिक्षण विधि की तुलना में शिक्षक को बहुत अधिक महत्वपूर्ण स्थान प्रदान करते हुए लिखा है। क्या लिखा है? शिक्षा केवल शिक्षक के ही द्वारा और शिक्षण विधि के द्वारा कदापि नहीं दी जा सकती। जो शिक्षा है वो केवल शिक्षक के माध्यम से या टीचिंग मेथड के माध्यम से नहीं दी जा सकती, है ना। मनुष्य केवल मनुष्य से ही सीख सकता है। शिक्षक को पूर्वाग्रही, संकीर्ण, अधीन और अहंकारी नहीं होना चाहिए। उन्हें बालकों के साथ व्यवहार व्यवहार बना करके एक फ्रेंड के तौर पे रहना चाहिए। इस प्रकार टैगोर ने शिक्षक को शिक्षा व्यवस्था का प्रमुख आधार माना है। शिक्षक को किसको? शिक्षक को शिक्षा व्यवस्था का प्रमुख आधार माना है। इस रूप में शिक्षक के काम क्या है? नंबर एक, ऐसे वातावरण का निर्माण करना जिसमें बालक स्वानुभव द्वारा सरलतापूर्वक सीख सके, खुद के अनुभव से सीख सके। शिक्षक को बालक के जीवन की गति, मस्तिष्क को बंधन से मुक्ति देनी चाहिए, बालक फ्री माइंड होकर के सीखे। बालक की रचनात्मक शक्तियों को विकसित करने का प्रयत्न करना चाहिए। आदर्श आचरण का उदाहरण प्रस्तुत करना चाहिए। बालकों के साथ प्रेम और सहानुभूतिपूर्वक व्यवहार करना चाहिए। शिक्षक और बालक को समान रूप में सांस्कृतिक परंपराओं का अनुसरण और सत्य की खोज करनी चाहिए। ठीक है, अरे चलिए, सो डियर फ्रेंड्स, आज की क्लास यहीं पे एंड होती है और मिलते हैं बहुत जल्दी। हाँ, टैगोर जी की एक और क्लास होगी जिसमें हम टैगोर जी के अकॉर्डिंग जो है कुछ और अहम पॉइंट्स की बात करेंगे। इनकी, इनके अकॉर्डिंग शिक्षण पद्धति क्या है, शिक्षा का पाठ्यक्रम क्या है और शिक्षा के उद्देश्य, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक छूटता है अभी, शिक्षा के उद्देश्य, टैगोर जी के अकॉर्डिंग शिक्षा के क्या उद्देश्य रहे हैं, ये भी हम अभी नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो उसके लिए आप लोग अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये दूसरा यूट्यूब चैनल है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ये Instagram Link है, आप चाहे तो यहाँ फॉलो कर सकते हैं, और ये टेलीग्राम है, ठीक है। इन सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप हमें यहाँ से फॉलो कर सकते हैं। क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताएं, अपने दोस्तों तक कॉलेज ग्रुप में जरूर शेयर करें। Thank you, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।